Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. Friends, आज इस वीडियो में हम class 7 science का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हीट ट्रांसफर करने के ये तीन वेज होते हैं, Conduction, Convection एंड Radiation. तो इन तीनों ही वेज को हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में आज इस वीडियो में कवर करेंगे। और फ्रेंड्स, मैं आपको इन तीनों के बीच का डिफरेंस भी समझाऊंगी, जो आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके एग्जाम में इसके बेसिस पर क्वेश्चन आते हैं। आपको कोई एग्जाम्पल दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि भाई ये कंडक्शन का है, कन्वेक्शन का है या रेडिएशन का है। अगर आपको इन तीनों के बीच का डिफरेंस नहीं पता होगा तो आपका वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से समझते हैं। अब फ्रेंड्स, हम इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हैं, transfer of heat, जिसमें हम ये सीखेंगे कि हीट कैसे ट्रांसफर होती है और कौन से ऑब्जेक्ट से कौन से ऑब्जेक्ट में होती है। The flow of heat takes place from hot object to a cold object. तो फ्रेंड्स, जो हीट ट्रांसफर होती है, जो उसका फ्लो होता है, वो हमेशा एक गर्म ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट की तरफ होता है। और फ्रेंड्स, ये जो हीट ट्रांसफर होती है ये तीन तरह से हो सकती है। कौन-कौन से हैं वो तीन तरह, तीन तरीके? पहला है कंडक्शन, फिर है कन्वेक्शन और तीसरा है रेडिएशन। फ्रेंड्स, ये तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस हैं। आइए इनको एक एक करके समझते हैं और इन तीनों के बीच का डिफरेंस भी समझेंगे। तो पहला है conduction. The transfer of heat in solid objects while being in physical contact is called conduction. तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो ये समझिए कि ये जो हीट फ्लो हो रही होती है ये सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में होती है। कंडक्शन में जो हीट फ्लो करती है वो सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में होती है और ये जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं इनमें फिजिकल कॉन्टैक्ट हो रहा होता है, यानी कि वो आपस में टच कर रहे होते हैं। It is the transmission of heat from one molecule to another. तो इसमें फ्रेंड्स जो हीट ट्रांसफर हो रही है वो एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में हो रही है, यानी कि एक से दूसरे, फिर दूसरे से तीसरे, ऐसे ऐसे जो हीट ट्रांसफर हो रही होती है वो मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल हो रही होती है। Here both the molecules must be in contact for this process to occur. तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे के कांटेक्ट में होने चाहिए जब भी कंडक्शन हो पाती है।
It is the direct transfer of heat energy. तो फ्रेंड्स, कंडक्शन में डायरेक्टली जो हीट एनर्जी है वो ट्रांसफर हो रही होती है। क्यों? क्योंकि एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में हीट एनर्जी फ्लो कर रही है। अब फ्रेंड्स, जब एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में हीट एनर्जी फ्लो करती है तो इसमें टाइम लगता है, ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है। इसलिए कंडक्शन में जो हीट ट्रांसफर होती है वो स्लोली होती है if we compare it to convection and radiation. ठीक है, तो तीनों प्रोसेस में से कंडक्शन में सबसे धीरे हीट का फ्लो जो होता है वो स्लो जा रहा होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर याद रखिए कि जब हीट ट्रांसफर होती है सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में तो उसे कंडक्शन कहते हैं, और वो जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो फिजिकली कांटेक्ट में होते हैं, वो टच कर रहे होते हैं। Let's see an example. A metal rod held directly above the flame of a candle. After some time, the rod will start to heat up and then the whole rod will become so hot that we won't be able to hold it anymore. आइए कंडक्शन को हम एक सिंपल एग्जांपल से भी समझ लेते हैं। देखिए इस पिक्चर में, इस पिक्चर में यहाँ पर एक ये कैंडल है और उसके ऊपर मैंने ये रॉड, एक मेटल रॉड पकड़ी हुई है। अब फ्रेंड्स, हमें पता है कि जब कैंडल बर्न हो रही है तो जो मेटल रॉड का ऊपर का ये जो हिस्सा है वो तो ऑब्वियसली गर्म होगा ही होगा। पर अगर अब मैं इस मेटल रॉड को थोड़ी देर कैंडल के ऊपर ऐसे पकड़ी रहूं तो धीरे-धीरे ये जो पूरी मेटल रॉड है ये इतनी गर्म हो जाएगी कि मैं इसे ऐसे होल्ड कर ही नहीं सकती। तो फ्रेंड्स, ऐसा क्यों हुआ? It happened because of conduction. और फ्रेंड्स, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि जो हीट ट्रांसफर होती है वो हॉट ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट की तरफ होती है। तो जो रॉड का ये वाला हिस्सा था ये गर्म है, राइट? तो यहाँ से धीरे-धीरे हीट फ्लो होने लग गई टुवर्ड्स ये वाला पार्ट जो ठंडा था। तो इस वजह से फ्रेंड्स ये जो पूरी रॉड थी वो इतनी गर्म हो गई कि मैं इसको फिर पकड़ ही नहीं पा रही थी। So this is called as conduction. Another example is heating a pan on the burner. तो फ्रेंड्स, जब हम किसी बर्नर यानी गैस स्टोव पे कोई पैन रखते हैं तो वो धीरे-धीरे पूरा गर्म हो जाता है, यहाँ तक कि कई बार तो उसका हैंडल भी गर्म हो जाता है। तो ये भी होता है बिकॉज ऑफ कंडक्शन। इसी तरह से when you iron clothes the cloth receives heat from the iron. तो फ्रेंड्स, जब हम कोई कपड़ा प्रेस कर रहे होते हैं, आयरन कर रहे होते हैं, तो वो जो कपड़ा होता है वो पूरा गर्म हो जाता है, है ना? ये भी इसलिए हो रहा होता है क्योंकि ये जो दो सॉलिड ऑब्जेक्ट्स होते हैं इनमें आपस में कांटेक्ट हो रहा होता है, ये टच हो रहे होते हैं, तो इसलिए उनको हीट जो होती है वो ट्रांसफर होती है from hot iron to the cold object that is cloth. Friends, क्या आप किसी कपड़े पर बिना टच करे, आयरन को बिना टच करे उसको प्रेस कर सकते हैं? नहीं ना, वो पॉसिबल नहीं है।
Because in conduction heat का ट्रांसफर होने के लिए सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में टच होना, एक फिजिकल कांटेक्ट होना जरूरी होता है। Another example in example is getting in touch with a hot tea cup. अब फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि हम जब चाय का कप उठाते हैं तो वो इतना गर्म होता है कि हम एकदम से अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं। होता है ना, आप चाय नहीं पीते तो आपके साथ ये दूध के ग्लास के साथ होता होगा कि आप एकदम से अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं। ऐसा क्यों होता है? Because of conduction. जो हीट, जो गर्म कप से जो हीट ट्रांसफर हो रही होती है वो हमारे हाथ में ट्रांसफर हो जाती है और वो एकदम से इतनी ज्यादा हीट ट्रांसफर हो जाती है कि वो हमें बहुत गर्म लगता है। फ्रेंड्स देखिए, ऐसा नहीं है कि सारे ही ऑब्जेक्ट्स हीट कंडक्ट कर पाते हैं। ऐसे कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो हीट कंडक्ट नहीं कर पाते। तो on the basis of this we can categorize objects as conductors and insulators. So what are conductors? The objects that can allow the heat to flow through them are called conductors. तो फ्रेंड्स, वो ऑब्जेक्ट्स जिनमें से हीट पास हो सकती है उन्हें कहते हैं हम कंडक्टर्स। जैसे कि एग्जांपल्स देखते हैं हम, आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम। तो फ्रेंड्स, ये जो सभी हैं ये कंडक्टर्स हैं, they are good conductors of heat. क्योंकि आपने देखा होगा कि जो वेसल्स होते हैं, जैसे कि आयरन, लोहे की कढ़ाइयां होती हैं, जो लोहे के बर्तन होते हैं, इसी तरह से कॉपर, एल्यूमिनियम और स्टील के जो बर्तन होते हैं वो हम कुकिंग के लिए यूज करते हैं क्योंकि उनमें से हीट आराम से पास हो जाती है। They are good conductors of heat. Now what are insulators? The objects that do not allow the flow of heat from them are called insulators. तो फ्रेंड्स, वो ऑब्जेक्ट्स जिनमें से हीट पास नहीं हो सकती उन्हें हम कहते हैं insulators. For example wood and plastic. तो देखिए फ्रेंड्स, हम कुकिंग के टाइम जो स्पून्स होती हैं वो वुड की यूज करते हैं जिससे कि वो स्पून गर्म ना हो। इसी तरह से बहुत सारी कैटल्स में प्लास्टिक का हैंडल लगा होता है, उसका भी यही रीजन होता है जिससे कि जब हम उसमें चाय बनाएं या कोई और कुछ कुकिंग करें तो जो हैंडल है वो प्लास्टिक का गर्म नहीं होगा। transfer of heat में दूसरा कंसेप्ट है convection. So let's understand it. The transfer of heat in liquids and gases is called convection. तो फ्रेंड्स, जो transfer of heat liquids और गैसेस में होता है उसे कहते हैं हम कन्वेक्शन।
Now next point is that the transfer of heat is caused by the actual movement of matter. अब फ्रेंड्स कन्वेक्शन में क्या होता है, जो हीट ट्रांसफर हो रही है वो एक्चुअल मूवमेंट ऑफ मैटर से हो रही है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब जो लिक्विड्स और गैसेस में मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक्चुअली में मूव करते हैं और फिर हीट ट्रांसफर होती है। For example using a burner to heat water. तो फ्रेंड्स जब हम पानी गर्म करते हैं तो हम बर्नर यूज करके पानी गर्म कर रहे हैं तो वो किस वजह से गर्म हो रहा है? वहां पर कन्वेक्शन हो रही है। इसी तरह से another example is land and sea breeze. आइए फ्रेंड्स इन दोनों एग्जाम्पल्स को हम समझते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है using a burner to heat water. तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर नीचे एक ये बर्नर है, इसके ऊपर मैंने एक वेसल रख दी है और उसमें पानी भर दिया है। अब जब मैंने बर्नर ऑन किया तो क्या हुआ, जो बर्नर के पास ये जो पानी है तो इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ये पहले गर्म होंगे और ये मॉलिक्यूल्स जब गर्म होंगे तो ये हल्के हो जाएंगे और ये ऊपर मूव करेंगे। और ऊपर जो है, ऊपर का पानी ठंडा है तो जो वो मॉलिक्यूल्स हैं वो हैवी हैं, उसके कारण वो नीचे आएंगे। तो हैवी मॉलिक्यूल्स नीचे मूव कर रहे हैं, अब वो गर्म होंगे। अब जब वो गर्म हो जाएंगे नीचे तो वो हल्के होके वो ऊपर चले जाएंगे, फिर ऊपर जो पानी ठंडा है फिर वो नीचे आएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि सारा पानी गर्म ना हो जाए। तो इसे हम कहते हैं कन्वेक्शन। और फ्रेंड्स देखिए कन्वेक्शन में जो हीट ट्रांसफर हो रही है वो एक्चुअल मूवमेंट ऑफ मैटर से हो रही है। मॉलिक्यूल्स एक्चुअली में मूव कर रहे हैं, पानी जो है वो एक्चुअली में मूव कर रहा है और फिर गर्म हो रहा है। ठीक है। अब फ्रेंड्स एक हम रियल लाइफ में एक सिचुएशन देखते हैं। आपने देखा होगा कि अगर कैंडल के, जब एक कैंडल जल रही है हम उसके ऊपर हाथ रखते हैं तो हमें एकदम से गर्म फील होता है। पर अगर उस कैंडल को हम दोनों तरफ से या कहीं एक साइड से, एक तरफ से भी हम हाथ रखते हैं तो हमें वो इतना गर्म नहीं लगता है ना। कई बार होता है ना कि भाई कैंडल बुझने वाली है तो हम क्या करते हैं, साइड से दोनों हाथ ले आते हैं, पर हमें वो गर्म नहीं लगता, पर ऊपर रखते हैं तो हमें गर्म लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स कन्वेक्शन है इसका रीजन। जब कैंडल फ्रेंड्स जलती है तो वो जो हवा होती है वो गर्म हो जाती है और गर्म होकर वो क्या हो जाती है, वो हल्की हो जाती है और वो ऊपर उठ जाती है और उसकी जगह ले लेती है ठंडी हवा। तो इसीलिए फ्रेंड्स जब हम ऊपर हाथ रखते हैं तो हमें गर्म लगता है क्योंकि वो हवा जो है वो गर्म होकर ऊपर उठ गई है और साइड में क्या है, साइड में ठंडी हवा है, तो वो हमें इतनी गर्म नहीं लगती। ओके।
अब फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट जो हम समझने वाले हैं transfer of heat में प्रोसेस वो है radiation. Both conduction and convection require a medium to transmit heat. तो फ्रेंड्स जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि ये जो दोनों प्रोसेस थे कंडक्शन और कन्वेक्शन, इन दोनों में ही एक मीडियम की जरूरत होती है अगर हीट को ट्रांसफर होना है तो। कंडक्शन में हमने देखा कि जो, अ, मीडियम है वो होता है सॉलिड और कन्वेक्शन में मीडियम होता है लिक्विड और गैस। बट फ्रेंड्स अब ये जो थर्ड है radiation, it is the form of transfer of heat which does not require any medium. Radiation एक वो फॉर्म है हीट को ट्रांसफर करने की जिसमें किसी मीडियम की जरूरत नहीं होती। It can take place whether a medium is present और नॉट. रेडिएशन होती है चाहे मीडियम हो या ना हो। In radiation heat does not pass through molecules, it is transferred through electromagnetic waves. तो फ्रेंड्स रेडिएशन में जो हीट होती है वो मॉलिक्यूल्स के थ्रू पास नहीं होती। फिर रेडिएशन कैसे होती है? ये होती है through electromagnetic waves. Let's see examples of radiation. Sun's heat reaches the earth surface through radiation. Friends जो सन की गर्मी है वो हमारी अर्थ तक रेडिएशन के थ्रू ही पहुँच रही है। तो रेडिएशन कैसे हो रही है? Through electromagnetic waves. इसी तरह से एक और एग्जाम्पल है, heat is radiated into an area by fireplace और बॉनफायर। तो फ्रेंड्स विंटर्स में कई घरों में जो फायर प्लेस होते हैं वहाँ पर फायर जलाई जाती है, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि जो कमरा हो जाता है वो गर्म हो जाता है, है ना, उसके आसपास का एरिया गर्म हो जाता है। इसी तरह से अगर हम बाहर कई बार पार्टीज में जाते हैं, वहाँ बॉनफायर होती है या कैंपिंग के लिए जाते हैं, जब बॉनफायर होती है तो वहाँ पे भी जो आसपास का एरिया होता है वो गर्म हो जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? Because of radiation. Every hot object radiates some heat into the environment. Friends देखिए, जो भी गर्म ऑब्जेक्ट होगा, जो भी गर्म चीज होगी, वो एनवायरनमेंट में कुछ ना कुछ हीट रेडिएट करती ही है। अब जैसे कि आप देखिए कि अगर आपको एक गर्म ग्लास दूध का दिया जाता है तो वो थोड़ी देर में ठंडा हो जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हीट थी उसकी वो एनवायरनमेंट में जो उसकी हीट थी वो रेडिएट हो गई। यही चीज मैंने यहाँ लिखी है, a hot utensil kept away from the flame cools down as it transfers heat to the surroundings by radiation. क्योंकि उस गर्म बर्तन ने सराउंडिंग्स में, अपने एनवायरनमेंट में कुछ हीट ट्रांसफर कर दी बाय रेडिएशन, इसलिए वो ठंडा हो जाता है जब हम उसको गैस से, फ्लेम से दूर रखते हैं। तो Our body also gives heat to the surroundings and receives heat from it by radiation. Friends देखिए, जब आप दिन में पार्क में खेलने जाते हैं तो आपकी बॉडी गर्म हो जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी ने हीट रिसीव करी है अपने सराउंडिंग से बाय रेडिएशन, राइट। अब जब आप अगर घर में आके बैठ जाते हैं उसके बाद, तो थोड़ी ही देर में फ्रेंड्स हमारी बॉडी फिर से ठंडी हो जाती है। क्यों? Because our body has given heat to the surroundings by radiation. इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है कि हमारी बॉडी सराउंडिंग्स में हीट देती है रेडिएशन से और लेती भी है बाय रेडिएशन। तो ये फ्रेंड्स हमने तीन फॉर्म्स देख ली हैं कि कैसे हीट ट्रांसफर होती है। सबसे पहले हमने कंडक्शन समझा, फिर हमने कन्वेक्शन समझा और आखिरी में अब हमने बात करी रेडिएशन की।